इस्राइल ने हमास के चीफ याया शिन्वार को मार गिरा है। इस्राइल ने हमास को कड़ा संदेश देते हुए बंदकों को रिहा करने और उनकी सेना के आगे सरेंडर करने को अहन किया है। इसके जरिये पुष्टी की कि वह सिन्वार ही है। सिन्वार ने 22 साल पहले इस्राइल जेल में बिताए थे तब इस्राइल ने उनका DNA सेंपल सुरक्षित रख लिया था। जाज के बाद सिन्वार की मौत की पुष्टी हो गई है। हमास ने सिन्वार की मौत की खबरों पर कहा है कि अभी इस्राइली रिपोर्ट पर भरोसा ना करे और हमारे संदेश का इंतजार करे। हमास को कड़े संदेश में इस्राइल के रक्षामंत्री गेलेंट ने कहा है कि अब उनके पास आत्म समरपन करने और सभी बंदगों को उन्हें सौपने के लावा और कोई चारा नहीं बचा है। पिशले साल 7 अक्टूबर को हुए हमले के दौरान हमास ने 200 लोगों को बंदग बना लिया था। अभी भी सौस्य अधिक बंदग हमास की कबजे में हैं जिने इस्राइली सेना लगाता ढून रही हैं। नमस्कार मैं हूं मानक गुपता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे हैं यूज 24